भगवान विष्णु द्वारा बताए गए सबसे बड़े अपशकुनों का उल्लेख भारतीय संस्कृति और धर्मशास्त्र में मिलता है। अपशकुन वह संकेत होते हैं जो किसी नकारात्मक या अशुभ घटना का पूर्वाभास देते हैं। भगवान विष्णु ने ऐसे अपशकुनों को लोगों को आगाह करने के लिए बताया है, ताकि वे अपने जीवन में सतर्क रहें और समय पर सावधानियां बरत सकें। यहाँ भगवान विष्णु द्वारा बताए गए पांच प्रमुख अपशकुनों का विस्तृत विवरण दिया गया है। एक, दूध या दही गिरना। भगवान विष्णु के अनुसार दूध या दही का गिरना अपशकुन माना जाता है। यह आर्थिक हानि और घर में किसी अनहोनी का संकेत हो सकता है। दूध को शुद्धता और पवित्रता का प्रतीक माना जाता है और इसके गिरने से घर में नकारात्मक ऊर्जा का संचार होने की संभावना होती है। अगर दूध या दही गिर जाए तो इसे तुरंत साफ कर देना चाहिए और भगवान की पूजा करके दोष को दूर करने का प्रयास करना चाहिए। दो, काले कौए का छत पर कांव कांव करना। अगर काला कौवा घर की छत पर आकर कांव कांव करे तो इसे बुरी खबर का संकेत माना जाता है। कौवा हमारे पूर्वजों और पितरों से जुड़ा हुआ माना जाता है और इसका छत पर आकर कांव कांव करना किसी संकट, बीमारी या बुरी घटना का पूर्वाभास हो सकता है। शास्त्रों में इसे बहुत अशुभ माना गया है और इसके बाद घर के सदस्य विशेष रूप से सतर्क रहते हैं। कौए का आना भी इस बात का प्रतीक हो सकता है कि पितर आपसे नाराज है या किसी विशेष पूजा की आवश्यकता है। तीन, कुत्ते का रोना। कुत्ता जब रोता है तो इसे अत्यंत अपशकुन के रूप में देखा जाता है। कुत्तों के रोने को मृत्यु या बड़े संकट का संकेत माना जाता है। कुत्ते का रोना खासकर रात के समय में अत्यधिक अशुभ माना गया है। ये किसी अनहोनी या बुरी खबर का सूचक हो सकता है। यदि कुत्ता बार बार रोए तो उसे शांत करने का प्रयास करना चाहिए और घर में भगवान की आराधना करनी चाहिए ताकि नकारात्मक ऊर्जा दूर हो सके। चार, आंख या हाथ का फड़कना। आंख या हाथ का फड़कना भी एक प्रमुख अपशकुन है। शास्त्रों में माना जाता है कि अगर दाईं आंख फड़के तो ये शुभ होता है, जबकि बाईं आंख का फड़कना अशुभ माना जाता है। इसके अलावा हाथ का फड़कना भी किसी अनहोनी का संकेत हो सकता है। खासतौर पर महिलाओं और पुरुषों के लिए अलग अलग अर्थ होते हैं। यदि यह फड़कन बार बार हो तो इसे गंभीरता से लेना चाहिए और भगवान विष्णु या अन्य देवी देवताओं का स्मरण करना चाहिए। पाँच, जूठा खाना छोड़ना या गिराना। जूठे खाने का गिरना भी अपशकुन माना जाता है। भोजन का अपमान करना, जैसे जूठे हाथों से खाना गिरा देना, नकारात्मक ऊर्जा को आकर्षित करता है। यह आर्थिक तंगी, घर में दरिद्रता और संकट का प्रतीक हो सकता है। खाने को देवी अन्नपूर्णा का रूप माना गया है और इसे बर्बाद करना घर में गरीबी लाने का संकेत हो सकता है। इससे बचने के लिए खाने का सम्मान करना चाहिए और किसी भी प्रकार के अपशिष्ट को फेंकने से पहले उसके प्रति कृतज्ञता व्यक्त करनी चाहिए। निष्कर्ष। भगवान विष्णु द्वारा बताए गए इन अपशकुनों को हमारे जीवन में आने वाली समस्याओं और चुनौतियों का पूर्व संकेत माना जाता है।
इन अपशकुनों से सावधान रहकर हम जीवन में आने वाली संभावित परेशानियों से बच सकते हैं। अपशकुनों से बचने के लिए भगवान का ध्यान, पवित्रता और सकारात्मक सोच बनाए रखना चाहिए, ताकि नकारात्मक ऊर्जा दूर हो और घर में शांति और समृद्धि बनी रहे। भगवान विष्णु द्वारा बताए गए पांच सबसे बड़े अपशकुन निम्नलिखित हैं। एक, दूध या दही गिरना। यह अपशकुन माना जाता है कि जब दूध या दही गिर जाता है तो यह आर्थिक हानि या घर में किसी समस्या का संकेत होता है। दो, काला कौवा छत पर बैठकर कांव कांव करना। यदि कौवा आपके घर की छत पर आकर कांव कांव करता है तो इसे किसी बुरी खबर या समस्या का संकेत माना जाता है। तीन, कुत्ते का रोना। कुत्ते का रोना भी अपशकुन माना जाता है। ये किसी बुरी घटना या दुखद समाचार का प्रतीक हो सकता है। चार, आंख या हाथ का फड़कना। दाईं आंख या बाईं आंख का फड़कना भी अपशकुन माना जाता है। इसे शुभ या अशुभ दोनों रूप में देखा जाता है, हालांकि ज्यादातर इसे नकारात्मक रूप में माना जाता है। पाँच, जूठा खाना छोड़ना या गिराना। जूठा खाना गिराना या उसे बर्बाद करना भी अपशकुन होता है। इससे घर में बरकत कम होती है और आर्थिक समस्याएं आ सकती हैं। ये सभी संकेत किसी भी प्रकार की अशुभ घटना या बुरी परिस्थिति के संकेत माने जाते हैं और इनसे बचने के लिए विशेष ध्यान देने की सलाह दी जाती है।